चलिए, तो हम लोगों ने प्रकाश का परावर्तन क्या है, प्रकाश का अपवर्तन क्या है, ये सब चीज़ों को समझ चुके हैं। इस प्रकार से परावर्तन अपवर्तन देख चुके हैं। अब अगर यहाँ पर मैं आपसे पूछूं कि हवा, पानी, कांच, हीरा, इन सब में सबसे ज़्यादा सघन कौन सा है, तो क्या बोलोगे? सबसे ज़्यादा सघन यहाँ पर हीरा रहेगा, ठीक है, हीरा सघन माध्यम है। और इसके बाद यहाँ पर कांच, सबसे विरल माध्यम हवा रहेगा, है ना, सबसे विरल क्या रहेगा, हवा रहेगा। जैसे यहाँ पर ये हवा है ना और ये ग्लास है, ये हवा और कांच यहाँ पर लिखा हुआ है, तो ये विरल माध्यम है, ये सघन माध्यम है। तो ऐसे याद रखेंगे कौन सा विरल माध्यम है, कौन सा सघन माध्यम है, इसको ध्यान में रखेंगे। प्रकाश के अपवर्तन में हम लोग इस सब के बारे में बात किए थे, ठीक है, तो आप लोगों को कन्फ्यूजन ना हो बोल करके फिर से मैं बता दिया। अब देखो प्रकाश का जो परावर्तन है, प्रकाश के परावर्तन से संबंधित जो भी चीज़ें हैं इसको हम लोग यहाँ पर देखेंगे। अब यहाँ से बहुत सारा प्रश्न बनता है ना, तो ये हर एक पॉइंट यहाँ पर जो लिखा गया है, एक एक पॉइंट को आपको ध्यान से देखते हुए जाना है। देखो समतल दर्पण से प्राप्त, समतल दर्पण से प्राप्त जो प्रतिबिंब है, ये जो समतल दर्पण के बारे में बात कर रहे हैं ना, प्रकाश का जो परावर्तन हम लोग पढ़े हैं ना, इसी में ये समतल दर्पण, यहाँ पर समतल दर्पण रखा गया है, ठीक। मानकर चलो इसके ये साइड इस प्रकार से जो लेप है, किसका लेप है, सिल्वर नाइट्रेट का, ठीक है, ये सिल्वर नाइट्रेट का लेप चढ़ा रहता है, ठीक है, सिल्वर नाइट्रेट का लेप चढ़ा रहता है। और यहाँ पर जो सिल्वर होता है ये एजी, एजी सिल्वर, ये प्रकाश का अच्छा परावर्तक के रूप में देखा जाता है, ठीक है, सबसे अच्छा परावर्तन करता है, इसीलिए इसको हम लोग सिल्वर नाइट्रेट का लेप इसमें चढ़ाते हैं। इसी सिल्वर नाइट्रेट का जो लेप होता है, यही जो सिल्वर नाइट्रेट जो होता है, इसी को जब निर्वाचन जब होता है, मतलब जब इलेक्शन होता है, तो हाथ में, मतलब अंगूठे भी, मतलब कि उंगली में इस प्रकार से एक आ, कुछ कलर हम हमारे हाथ में लगाए थे ना, इस प्रकार से एक रंग लगाए थे जो कि लगभग देखा है तो आठ दस दिन तक वो लगा रहता है, धुलता नहीं है। तो नाखून पर यही सिल्वर नाइट्रो नाइट्रेट होता है जिसका लिक्विड को हमारे इस प्रकार से नाखून पर लगाया जाता है, ठीक है, मतलब इसका जो इंक होता है, सिल्वर नाइट्रेट का जो इंक होता है, इसको नाखून पर लगाते हैं, ठीक है। तो इसको अपन बाद में और देखेंगे, फिलहाल चलो इसको देखो। तो ये जो इस प्रकार से ये जो परावर्तक यहाँ पर पृष्ठ लिए हैं, मतलब एक दर्पण लिए हैं, समतल दर्पण लिए हैं। अब ये समतल दर्पण से प्रतिबिंब बन रहा है, प्रतिबिंब बन रहा है मतलब कि यहाँ पर ये वस्तु है, ठीक है, यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट है और यहाँ पर इसका इमेज बन रहा है। हालांकि इसको पीछे दिखाया गया है, लेकिन जब हम जब किसी दर्पण में हम जब देखते हैं, जब दर्पण में जब देखते हैं तो ऐसा दिखता है ना कि दर्पण के पीछे कोई वस्तु का प्रतिबिंब बन रहा है। वैसे यहाँ पर ये, यहाँ पर कोई वस्तु रखा गया है, इसका प्रतिबिंब पीछे बन रहा है, हमको ऐसे दिखाई देता है। जितने दूरी में हम खड़े रहते हैं उतने ही दूर पीछे की ओर हमारा प्रतिबिंब बन रहा है, ऐसा हमको दिखाई देता है।
तो यहाँ पर वही सब चीज़ें हैं जिसको यहाँ पर बताया गया है। समतल दर्पण से प्राप्त प्रतिबिंब सदैव आभासी होता है तथा सीधा होता है। ठीक है, आभासी तथा सीधा, जैसे यहाँ पर प्रतिबिंब ऐसा कुछ बना हुआ है है ना, जैसे यहाँ पर लड़की नीचे में खड़ी हुई है, यह सीधा खड़ी है ना, तो ये लड़की का प्रतिबिंब यहाँ पर है सीधा ही प्राप्त हो रहा है, सीधा ही बन रहा है। ऐसा तो नहीं है लड़की का प्रतिबिंब उल्टा बन जा रहा है, ऐसा नहीं हो रहा है ना। तो लड़की का जो प्रतिबिंब है या फिर कोई भी वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो सीधा बनता है, ठीक है, सीधा प्रतिबिंब बनता है और आभासी बनता है, वास्तविक प्रतिबिंब नहीं बनता है। ठीक है, वास्तविक प्रतिबिंब आगे हम लोग देखेंगे उत्तल दर्पण में कैसे आ, मतलब वास्तविक प्रतिबिंब बनता है और जो भी चीज़ें हैं आगे हम लोग बात करेंगे। तो इसमें याद रखेंगे आभासी प्रतिबिंब। ठीक है, इस प्रकार से ये जो प्रतिबिंब है, जैसे यहाँ पर प्रकाश किरणें इस प्रकार से यहाँ से इस प्रकार से जा रही हैं और इससे टकराने के बाद, मतलब ये दर्पण से टकराने के बाद ये हमारे आंखों तक पहुँच रही है, ऐसे हमारे आंखों तक। तो ये जब आंखों तक हमारे पहुँचती हैं प्रकाश किरणें तो हमको ऐसे दिखाई देता है कि ये इधर से आ रही हैं, मतलब इधर से प्रकाश किरणें इधर से पीछे साइड से आ रही हैं, तो इसी को हम आभासी बोलते हैं। ठीक है, ये आभासी प्रतिबिंब इसीलिए ऐसा बनते हुए हमको दिखता है। हमको ऐसे आभास होता है कि ये प्रतिबिंब पीछे की ओर ऐसे बना हुआ है। ठीक है, तो यही चीज़ को बोला जा रहा है कि ये आभासी प्रतिबिंब है, आभासी प्रतिबिंब बनता है और सीधा बनता है। प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर होता है। जितना लंबा यहाँ पर ये वस्तु रहेगा उतना ही लंबा या फिर उतना ही बड़ा यहाँ पर इसका प्रतिबिंब बनेगा। ठीक है, देखो यहाँ पर जितनी बड़ी ये लड़की थी उतनी ही बड़ी यहाँ, मतलब बड़ा यहाँ पर इसका इमेज बना है। तो इसका जो ऑब्जेक्ट है, जो भी ऑब्जेक्ट रहेगा और उसका जो इमेज रहेगा दोनों बराबर रहेगा, दोनों क्या रहेंगे, बराबर रहेंगे। वस्तु और वस्तु का प्रतिबिंब दोनों क्या रहता है, बराबर रहता है। ध्यान में रखेंगे, एक एक पॉइंट यहाँ पर इंपॉर्टेंट है ना, कथन में दिया जाता है, प्रश्न जब बनता है तो कथन में पूछा जाता है। प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर बनता है जितने दूरी पर दर्पण के सामने खड़ा होता है, मतलब कि ऑब्जेक्ट रहता है, मतलब कि जितनी दूरी पर हम यहाँ पर ये वस्तु को रखेंगे इतनी ही दूरी पीछे की ओर इस प्रकार से ये इमेज बनेगा। ठीक है, इसका जो इमेज है, मतलब इसका जो प्रतिबिंब है वो उतने ही दूरी पीछे बनेगा। इस प्रकार से देखो यहाँ पर वस्तु को यहाँ पर डी दूरी पर रखा गया है तो यहाँ पर डी दूरी पर ये बन रहा है, मतलब जितना इधर रहेगा उतना इधर दूरी बनेगा। तो प्रतिबिंब को जितना प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतने ही दूरी पर बनता है जितने दूरी पर दर्पण के सामने वस्तु रखा हुआ है। अगर कोई व्यक्ति वी वेग वी मीटर प्रति सेकंड, मतलब वेग के बारे में बात कर रहा है, वी मीटर प्रति सेकंड वेग से दर्पण की ओर दौड़ता है तो उसे प्रतिबिंब टू वी मीटर प्रति सेकंड के वेग से वेग से दौड़ता प्रतीत होता है। मतलब कि मानकर चलो लड़की इधर दौड़ते हुए अगर जाएगी ना, इधर अगर दौड़ते हुए जाएगी तो उसको ऐसा प्रतीत होगा कि ये जो उसका प्रतिबिंब है, उसका जो प्रतिबिंब है वो दोगुने रफ्तार से, मतलब कि ये दोगुने स्पीड से, अगर ये वी वेग से दौड़ेगी तो ये ऐसा लगेगा इसको कि दोगुने रफ्तार से वो इधर दौड़ते हुए आ रहा है, उसका प्रतिबिंब ऐसे प्रतीत होता है। ठीक है, मतलब ये बोला जा रहा है अगर कोई व्यक्ति भी वेग से दर्पण की ओर दौड़ता है तो उसे अपने प्रतिबिंब दोगुने, मतलब कि टू वी वेग से दौड़ता प्रतीत होगा। ठीक है, ऐसा टाइप को यहाँ पर बोला जा रहा है। अगला पॉइंट देखो, किसी वस्तु का पूरा प्रतिबिंब देखने हेतु दर्पण की ऊंचाई वस्तु की ऊंचाई का आधा होना चाहिए। मतलब जो ये दर्पण की जो ऊंचाई है वस्तु की ऊंचाई के अगर आधा है, जैसे यहाँ पर लड़की है, है ना, मानकर चलो लड़की का जो लंबाई है इस प्रकार से यहाँ इसका ऊंचाई है, लड़की का जो ऊंचाई है वो टू एक्स है। ठीक है, लड़की की ऊंचाई कितना टू एक्स है, तो ये जो mirror है, ये दर्पण है, इसको कम से कम एक्स ऊंचाई का होना चाहिए। इसका जो ऊंचाई है कितना होना चाहिए, एक्स होना चाहिए। मतलब कि ये जो वस्तु है, वस्तु के आधा है ना, वस्तु के आधा, मगर मान के चलो इसको हम ऐसे कर देते हैं, ये अगर वस्तु, इसका लड़की की लंबाई यहाँ पर कितना एक्स है, मतलब ये वस्तु की लंबाई कितना एक्स है, और ये mirror का लंबाई, mirror का लंबाई ये ऐसे है, हाफ एक्स है, ठीक है, वन अपॉइंट टू एक्स है, मतलब एक बटा दो एक्स है, मतलब कि जो mirror का लंबाई आधा है, तभी हम इस लड़की का पूरा प्रतिबिंब बना पाएंगे, मतलब पूरा इसका प्रतिबिंब हमको दिखेगा, पूरा उसका इमेज हमको दिखाई देगा। किसी वस्तु का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए, ठीक है, क्या देखने के लिए, पूरा प्रतिबिंब देखने हेतु दर्पण की ऊंचाई वस्तु की ऊंचाई का आधा होना चाहिए। ठीक है, इस वस्तु की ऊंचाई के आधा होना चाहिए किसको, दर्पण को, अगर हमको पूरा उसका प्रतिबिंब देखना है तो। ठीक है, तो कम से कम कितना होना चाहिए, जैसे हम अपना, हम दर्पण के सामने जब खड़े होकर के जब हम लोग देखते हैं तो हमको अगर अपना पूरा ऊपर से नीचे तक हमको पूरा अपना इमेज देखना है तो वो जो दर्पण का जो ऊंचाई है, है ना, दर्पण का ऊंचाई या फिर दर्पण की जो लंबाई है वो कम से कम हमारे लंबाई का, मतलब हमारे ऊंचाई का आधा होना चाहिए। आधा रहेगा तभी हम अपना पूरा प्रतिबिंब देख पाएंगे, नहीं तो हमारे ऊपर नीचे कहीं आधा छूटेगा। ठीक है, तो वही चीज़ को बोला गया है। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे, है ना। कम से क्या होना चाहिए, जो वस्तु की ऊंचाई है उसका आधा, कम से कम आधा होना चाहिए, तभी हम अपना पूरा प्रतिबिंब देख पाएंगे। अगला देख लीजिए, अगर समतल दर्पण को थीटा कोण से घुमाते हैं तो परावर्तित किरण टू थीटा कोण से घूम जाता है, ये बोले जा रहे हैं। मानकर चलो यहाँ पर ये दर्पण है, ठीक है, यहाँ पर ये दर्पण इस प्रकार से रखा गया है, ये दर्पण है ऐसे। अब यहाँ पर प्रकाश किरणें आकर के आपतित हो रही हैं, ऐसे आपतित हुई और यहाँ से परावर्तित हो गई हैं, ये ऐसे। अब इसको मैं घुमा दे रहा हूँ, ठीक है, थीटा कोण में इसको घुमा रहा हूँ। इस दर्पण को मैं पकड़ करके ऐसे घुमा दिया, मतलब इस दर्पण को मैं इधर से ऐसे घुमाया, ये ऐसे घुमाया, तो ये थीटा कोण इस प्रकार से घूम गया, ठीक ऐसे। अब ये दर्पण हमको ऐसे दिखाई दे रहा है, थीटा कोण इसको मैं घुमा दिया। तो जब थीटा कोण हम जब दर्पण को घुमा देते हैं तो ये जो परावर्तित जो किरण है ये टू, टू थीटा कोण घूम जाता है, ठीक है, दो थीटा कोण यहाँ पर ये घूम जाता है। देखो जो आपतित किरण है वो तो यहीं पर रहेगा, ऐसे आपतित किरण यहीं पर रहेगा, ऐसे आपतित हो रहा है। यहाँ पर मान चलो टॉर्च रखा गया है, इस टॉर्च के माध्यम से इस प्रकार से यहाँ पर किरण आपतित हो रही है, तो ये तो वैसे ही रहेगा, लेकिन जो परावर्तित किरण है वो टू थीटा घूम जाता है, ऐसे ऐसे घूम जाएगा ये, ठीक है। अगर हम दर्पण को घुमाते हैं कितना थीटा कोण, तो जो परावर्तित किरण है वो टू थीटा यहाँ पर घूम जाता है, ठीक है, ध्यान में रखेंगे, ऐसा कुछ है ये। चलिए, तो ये यहाँ पर दर्पण की विशेषताएं हैं, ठीक है। दर्पण जो भी हम लोग देखते हैं, जो समतल दर्पण देखते हैं, उसकी विशेषताओं को हम लोगों ने यहाँ पर समझा, ठीक है। पहला यहाँ पर क्या था, प्रतिबिंब हमेशा आभासी बनेगा और सीधा बनेगा। वस्तु के प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर बनता है, ठीक है। प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर बनता है। प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतने ही दूरी पर बनता है जितना दर्पण के सामने वस्तु रखा होता है। अगर कोई वस्तु वी वेग से दर्पण की ओर दौड़ता हुआ आता है तो उसका प्रतिबिंब उसे टू वी वेग से दौड़ता हुआ प्रतीत होगा। किसी वस्तु का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए दर्पण का ऊंचाई उस वस्तु की ऊंचाई के कम से कम आधा होना चाहिए। अगर समतल दर्पण को थीटा कोण घुमा देते हैं तो परावर्तित किरण टू थीटा घूम जाता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर दर्पण को पेंट करने के लिए सिल्वर नाइट्रेट किसको उपयोग करते हैं, सिल्वर नाइट्रेट को उपयोग करते हैं। A G N O three silver nitrate का फॉर्मूला है, इसका उपयोग किया जाता है। चांदी प्रकाश का अच्छा परावर्तक है, ठीक है, चांदी प्रकाश का अच्छा परावर्तक है, मतलब कि चांदी प्रकाश को, लाइट को क्या करता है, अच्छा रिफ्लेक्ट करता है, इसीलिए यहाँ पर ये सिल्वर नाइट्रेट, एजी मतलब सिल्वर होता है ना, मतलब चांदी है ये, एजी मतलब क्या है यहाँ पर, ये चांदी, तो इसी को यहाँ पर उपयोग कर रहे हैं, मतलब कि प्रकाश का अच्छा परावर्तक होता है, इसी वजह से हम क्या करते हैं, सिल्वर नाइट्रेट का उपयोग कर रहे हैं। इसीलिए दर्पण दर्पण पर सिल्वर नाइट्रेट की कलाई की जाती है, मतलब पीछे में इस प्रकार से लेप लगा होता है, सिल्वर नाइट्रेट का हल्का सा लेयर वहाँ पर आप देख सकते हैं। इसी प्रकार निर्वाचन के समय नाखून पर लगाया जाने वाला जो इंक होता है वो भी सिल्वर नाइट्रेट का ही होता है, ठीक, किसका होता है, सिल्वर नाइट्रेट का ही यहाँ पर इंक का प्रयोग करते हैं। चलिए, तो ये हम लोगों ने समतल दर्पण की कुछ विशेषताओं को देखा। अब यहाँ पर देखो समतल दर्पण की कुछ उपयोगिता के बारे में बात कर लेते हैं। समतल दर्पण के माध्यम से प्रतिबिंब के बनना, ठीक है, कैसे प्रतिबिंब बनता है उसके बारे में बात करेंगे। अब ये जो टॉपिक अभी मैं यहाँ पर तीन चार पॉइंट आपको बताने वाला हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में सब पूछे गए क्वेश्चन है। दो समतल दर्पण, दो समतल दर्पण एक दूसरे के समानांतर रख दिया जाए तो प्रतिबिंब की संख्या अनंत होगी, ठीक है। मानकर चलो ये दो समतल दो समतल दर्पण है, लेकिन यहाँ पर देखोगे तो बीच में 90 डिग्री कोण बना हुआ है, ऐसे 90 डिग्री कोण बना है, लेकिन हमको क्या बोला जा रहा है कि इसको समानांतर रख दो बोल रहा है, ठीक है। समानांतर रखा जाए तो क्या होगा, ऐसे पूछा जा रहा है। मतलब यहाँ पर मैं एक प्रति एक दर्पण में ऐसे रखा हूँ ऐसे, अब दूसरा दर्पण में ऐसे रख दिया, दोनों के पैरेलल।
अब यहाँ पर मैं कोई वस्तु को रखूँगा तो ये जो वस्तु का प्रतिबिंब है यहाँ पर भी बनेगा, इसमें भी बनेगा, इसमें बनेगा, इसमें भी बनेगा, ऐसे ये बनेगा। तो ये दोनों में प्रतिबिंब बनेगा, इतना सारा प्रतिबिंब बनेगा, कितना सारा बनेगा, अनंत प्रतिबिंब बनेगा, ठीक है। ऐसा बहुत सारा वस्तु का प्रतिबिंब जैसे कि इसमें रिफ्लेक्ट होगा, इसमें जाएगा, इसमें रिफ्लेक्ट होगा, इसमें जाएगा, ऐसे इस प्रकार से ये रिफ्लेक्ट होते होते इतना सारा प्रतिबिंब बनेगा, कितना बनेगा, अनंत बन जाएगा। तो दो समतल दर्पण एक दूसरे के समानांतर रख दिया जाए, देखो यहाँ पर एक और दो, दोनों के समानांतर इस प्रकार से, मतलब दोनों को समानांतर वहां पर रखा गया है, तो प्रतिबिंब की संख्या अनंत होगी, ठीक है। वहां पर कितना प्रतिबिंब बनेगा, अनंत, मतलब कि इन्फानाइट, आप गिन नहीं सकते, इतना सारा प्रतिबिंब बने, बनेगा, क्योंकि ये एक दूसरे पर जो प्रतिबिंब बना है उसको रिफ्लेक्ट कर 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 कितना सारा प्रतिबिंब बना देंगे कि उसकी संख्या कितनी हो जाएगी, अनंत हो जाती है। यदि दो समतल दर्पण के बीच का जो कोण है वो सम संख्या हो, अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि दोनों जो समतल दर्पण है उसके बीच में कुछ कोण ला दो, कुछ कोण रखो ऐसे, ऐसे एक थीटा कोण यहाँ पर बना दिया गया, मतलब कि यहाँ पर नब्बे डिग्री कोण बना है, ठीक है। अभी यहाँ पर नब्बे डिग्री कोण बना है, लेकिन यहाँ पर क्या बोल रहा है कि अगर सम कोण हो, सम कोण हो मतलब कि दो चार आठ छः इस प्रकार से जो सम कोण होता है ना, ये सम कोण अगर यहाँ पर कोण बने, मतलब कि ये जो थीटा यहाँ पर है, ये थीटा का मान अगर क्या हो, समकोण हो, ये थीटा का मान क्या हो, दो चार इस प्रकार से हो, ये समकोण हो ऐसे, तो अगर थीटा का मान समकोण है तो प्रतिबिंब की संख्या कितनी होगी, तो ये जो दर्पण में जो प्रतिबिंब बन रहे हैं ना, ये प्रतिबिंब की संख्या कितनी होगी, ये इतनी होगी तीन सौ साठ बटा थीटा माइनस वन, तीन सौ साठ बटा थीटा माइनस वन, ये क्या होगा, प्रतिबिंब की संख्या होगी। अब यहाँ पर थीटा क्या है, ये दोनों के बीच का एंगल है, ठीक है, ये दोनों के बीच का क्या हो, क्या है, ये एंगल है, दोनों के बीच का कोण है। जैसे ये दर्पण ये रखा गया है ना, एक दर्पण यहाँ पर रखा गया है, दूसरा दर्पण यहाँ पर रखा गया है, ये दोनों दर्पणों के बीच में जो एंगल बन रहा है, जो थीटा ये, ये वाला कोण है, ठीक है, ये ऐसे। तो यहाँ पर जैसे कि ये जो दोनों दर्पण रखा गया है, इसको नब्बे डिग्री में रख दिया गया है, नब्बे डिग्री में इस प्रकार से रखा गया है, नब्बे डिग्री में रखा गया है। अब नब्बे डिग्री क्या है, समकोण है, ये ये क्या चीज़ है, ये सम है, सम संख्या है ना, ये सम संख्या, देखो सम संख्या हो, है ना, कोण अगर सम संख्या में हो, सम कोण नहीं मतलब यहाँ पर सम संख्या इसको लिखो, थीटा क्या हो, सम संख्या का कोण हो, ऐसे लिखो इसको, ठीक है। मतलब यहाँ पर देखो नब्बे भी सम संख्या का कोण है, दस भी, बीस भी, है ना, दो चार आठ दस, ये सभी क्या चीज़ है, सम संख्या का कोण है। तो नब्बे भी क्या है, एक प्रकार का सम संख्या का कोण है। तो अगर ये थीटा का मान सम संख्या हो तो हमारा जो प्रतिबिंब की संख्या रहेगा इतना रहेगा, देखो कितना रहेगा, तीन सौ साठ बटा यहाँ पर थीटा की जगह क्या रख देंगे, नब्बे रख देंगे, यहाँ पर नब्बे डिग्री कोण बना रहे हैं ना, तो नब्बे रख देंगे, माइनस वन रखेंगे। तो अब इसको कटा कर देखो, ये जीरो से जीरो कट जाएगा, नौ चौक छत्तीस कटेगा ऐसे, तो चार माइनस सॉरी चार माइनस वन ऐसे चार माइनस वन रहेगा और ये कितना बच जाएगा, तीन होगा ऐसे। तो यहाँ पर देखो प्रतिबिंब की संख्या कितना आना चाहिए, तीन होना चाहिए। प्रतिबिंब की संख्या गिन के देखो कितना है, एक यहाँ पर है, दूसरा यहाँ पे है और तीसरा यहाँ पे है। तो तीन ठो प्रतिबिंब बन रहे हैं। इस मोमबत्ती के प्रतिबिंब कितना बन रहा है, तीन ठो बन रहा है। इस फॉर्मूले के माध्यम से हम निकाल सकते हैं। मानकर चलो यहाँ पर ये जो थीटा है, है ना, ये थीटा का मान अगर मैं मान लेता हूँ, थीटा का मान कितना होना चाहिए, मैं मान लेता हूँ साठ इतना है, ठीक है, ये साठ या फिर आ, कुछ दूसरा मानते हैं, सम संख्या नहीं होना चाहिए, ठीक है, विषम संख्या मानूंगा मैं। देखो यहाँ पर वही चीज़ को बोला गया है, यदि दो समतल दर्पणों के बीच का कोण अगर विषम कोण हो, है ना, अगर विषम संख्या में कुछ कोण निकले वहां पर विषम कोण हो, विषम कोण विषम संख्या हो, जो कोण है वो क्या होना चाहिए, विषम संख्या का कोई कोण हो, तब प्रतिबिंब की संख्या इतनी होगी, ठीक, ऐसा बोला जा रहा है। तो देखो यहाँ पर मानकर चलो मैं 45 डिग्री का मैं कोण यहाँ पर बनाता हूँ, थीटा का मान मैं मान चलो 45 है। ये क्या चीज़ है, एक विषम संख्या है, ये क्या है, एक विषम संख्या है ऐसे। अब यहाँ पर देखो 360 बटा पैंतालीस, अब इसको कटा कर देखो, नौ चौक छत्तीस, नौ पंचे पैंतालीस, ऐसे, तो चालीस बटा पाँच, अब ये चालीस तो कितने में कटेगा ये, पाँच एक कम पाँच और आठ पंचे चालीस, ठीक है। यहाँ पर पीछे छुप गया होगा, आप लोग इधर इसको बना लीजिए। देखिए ये क्या हो रहा है, यहाँ पर चालीस बटा पाँच बराबर कितना आ जाएगा, आठ आएगा ये, है ना, आठ पंचे चालीस ऐसे, तो आठ प्रतिबिंब बनेगा। अगर थीटा का मान कितना है, पैंतालीस डिग्री है, ये जो थीटा का मान कितना है, पैंतालीस डिग्री का है, ठीक है, ये पैंतालीस डिग्री अगर यहाँ पर मैं रखता हूँ, जो कि एक विषम संख्या का कोण है, तो यहाँ पर मेरे पास आठ प्रतिबिंब बनेंगे इन दोनों दर्पणों के बीच में, ठीक है। ऐसे दोनों दर्पणों में यहाँ पर कितना प्रतिबिंब बन जाएगा, आठ प्रतिबिंब बन जाएगा। तो आपको ये दो फॉर्मूला को याद रखना है। पहला फार्मूला यहाँ पर 360 माइनस, एक मिनट, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ तीन सौ साठ बटा थीटा माइनस वन है, और दूसरा फार्मूला यहाँ पर 360 बटा थीटा है, ठीक है, इसमें माइनस नहीं करना है। अगर सम संख्या का कोण अगर बनता है इस प्रकार, सम संख्या जैसे यहाँ पर नब्बे बन गया, चालीस बन गया, साठ बन गया, ऐसे कुछ अगर कोण बनता है तो उस कंडीशन में हमको क्या करना पड़ेगा, माइनस वन कर देना है। और अगर ये विषम संख्या का कोण है, ठीक है, पैंतालीस है, पैंतीस है, फिर जो भी और संख्या में अगर कोण यहाँ पर बनता है, कुछ भी कोण बने दोनों के बीच में, तो वहाँ पर हमको माइनस करने की जरूरत नहीं है। तीन सौ साठ माइनस थीटा कर देना है। जितना भी वहाँ पर एंगल बन रहा है उस एंगल को वहाँ पर भाग दे देंगे तो वहाँ पर हमको क्या मिल जाएगा, प्रतिबिंब की संख्या मिल जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से है, इसको ध्यान में रखेंगे।
चलिए, तो ये दो समतल दर्पणों के मध्य प्रतिबिंब कैसे बनता है, कितना बनता है, उसको हम लोगों ने देखा। अब देखो समतल दर्पण के कुछ और अनुप्रयोग। समतल दर्पण का अनुप्रयोग, समतल दर्पण में पार्श्व उपक्रम होता है, सॉरी पार्श्व उत्क्रमण होता है, ठीक है, यहाँ पर उत्क्रमण है, लेटरल इन्वर्जन होता है, ये बोला जा रहा है। तो लेटरल इन्वर्जन मतलब क्या होता है, जैसे कि एम्बुलेंस में लिखा होता है ना, उल्टे शब्दों में लिखा होता है। एम्बुलेंस को जब देखोगे तो उसमें एम्बुलेंस उल्टे में लिखा रहता है, ऐसे एम्बुलेंस नहीं लिखा रहेगा, उल्टा उल्टा शब्द हमको दिखाई देता है वहाँ पर। तो जो उल्टा उल्टा हमको शब्द जो दिखाई देता है ना, वैसे ही कुछ यहाँ पर ये लिखा हुआ है, देखो, है ना, यहाँ पर ये जो आ, जैसे कि यहाँ पर ये कैट हम लोग यहाँ पर लिखे हैं, लेकिन इसमें हम दर्पण में जब देखते हैं तो हमको किस कैसे दिखाई दे रहा है, उल्टा दिखाई दे रहा है, ऐसे टी टी लिखा है, ए लिखा है, ऐसे उल्टा में सी लिखा गया है ऐसे, तो ये हमको उल्टा उल्टा दिख रहा है ना, उल्टा हमको दिखाई दे रहा है, मतलब कि कैट ऐसा नहीं लिखा कर कुछ और लिखा रहा है, ये पार्ट्स मतलब कि यहाँ पर लेटरल इन्वर्जन हो रहा है यहाँ पर, ठीक है, लेटरल इन्वर्जन हमको यहाँ पर देखने को मिलता है। जैसे कि एम्बुलेंस में जब आप एम्बुलेंस लिखा हुआ जब देखो गाड़ी में लिखा रहता है तो उल्टा लिखा रहता है, शब्दों को वहाँ पर उलट दिया जाता है। जब उसको हम mirror में देखते हैं, जब उसमें हम दर्पण में जब उसको देखते हैं, तब वो हमको सीधा दिखाई देता है। वो इसी वजह से वहाँ पर उसको लिखा जाता है, क्योंकि दूर से अगर एम्बुलेंस आ रहा है, दूर से अगर एम्बुलेंस आ रहा है तो सामने वाला जो गाड़ी वाला है उसको दर्पण से दिख जाए कि उस एम्बुलेंस लिखा हुआ है, गाड़ी में एम्बुलेंस लिखा हुआ है, ऐसे उसको वहाँ पर वो दिखे, मतलब वो सीधा होकर के दिखे उसको। इसी वजह से एम्बुलेंस में जो भी लेटर्स होते हैं उसको हम उल्टा करके लिखते हैं, ठीक है। तो इसमें हम लोगों ने क्या समझा, लेटरल इन्वर्जन हमको इसमें देखने को मिलता है। समतल दर्पण का प्रयोग, समतल दर्पण का प्रयोग कैलिडोस्कोप में हमको देखने को मिलता है, ठीक है। देखो कैलिडोस्कोप में ये होता है, कैलिडोस्कोप ऐसा टाइप का है, जैसे कि इसके अंदर होता क्या है ना, जैसे कि आप देखोगे इधर जब इसके अंदर में जब देखा जाता है तो हमको एक साथ बहुत सारा वहाँ पर हमको कलर मतलब रंगीन इस प्रकार से बहुत सारे इमेजेस हमको अंदर में देखने को मिलते हैं। ये खास करके बच्चों बच्चों को खेलने वाले के लिए वहाँ पर चीज़ें बनाई जाती है। आप एक बार गूगल में सर्च करके उसको देखिएगा, आपको वहाँ पर दिख जाएगा, ठीक है। कैलिडोस्कोप क्या होता है सर्च मार के देखिए, वहाँ पर आपको दिखेगा। तो देखो जो कैलिडोस्कोप होता है, है ना, खास करके इससे खिलौना वगैरह ज़्यादातर बनता है। तो जो कैलिडोस्कोप होता है, इस कैलिडोस्कोप में इसका उपयोग करते हैं, समतल दर्पण का उपयोग किसमें करते हैं, कैलिडोस्कोप में इसको किया जाता है। ये बहुदर्शी है, मतलब कि जब हम देखेंगे कोई भी कैलिडोस्कोप के अंदर जब देखेंगे तो एक ठो वस्तु वहाँ रहेगा, लेकिन उस वस्तु का बहुत सारा हमको वहाँ पर आकृति देखने को मिलेगा, ठीक है। मतलब वही वही वस्तु हमको बहुत सारी अंदर में देखने को मिलता है। तो ये कैलिडोस्कोप में इसको उपयोग करते हैं और पेरिस्कोप में भी इसका उपयोग करते हैं। पेरिस्कोप मतलब क्या है, समुद्र के अंदर जब समुद्र के अंदर जब कोई पनडुब्बी जो सबमरीन है ऐसे अंदर में जब जाता है, पनडुब्बी जो पनडुब्बी जो होता है वो अंदर में जब धीरे धीरे से जाते रहता है और ऊपर में अगर कोई उसको मतलब ऊपर में अगर कोई जहाज वहाज को उसको अगर देखना है तो ऐसे उसके ऊपर में ऐसे कैमरा कैमरा टाइप से कुछ लगा रहेगा, कैमरा नहीं वो लेंस रहता है, मतलब ये दर्पण रहता है, दर्पण रहता है, लेंस नहीं बोलेंगे, उसमें दर्पण लगा होता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देखो, ये यहाँ पर आँख यह है ऐसे, अब यहाँ पर कोई जहाज है वो हमको यहाँ से दिखेगा, ऐसे ऐसे दिखेगा। तो यहाँ पर दो ठो दर्पण लगाते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या करते हैं, दर्पण लगा देते हैं यहाँ पे, है ना, दो समतल दर्पण लगाते हैं। आप वो दोनों कैसे काम करते हैं देखो। अब यहाँ पर दोनों में आपको डिफरेंस क्या समझना है, एक तो कैलेडोस्कोप बताया और दूसरा पेरिस्कोप बताया। दोनों में समतल दर्पण उपयोग करते हैं, दो समतल दर्पण, है ना। यहाँ पे दो समतल दर्पण ना बोल के इसमें, हाँ देखो यहाँ पर तीन समतल दर्पण होता है ना, यहाँ पे क्या होता है, तीन समतल दर्पण होता है, लेकिन दो समतल दर्पणों के बीच में क्या होता है, साठ डिग्री का कोण बनता है। मतलब कुल मिलाकर आप इसको ऐसे कह सकते हो, यहाँ पर हम तीन समतल दर्पण को उपयोग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर साठ, यहाँ पर साठ और यहाँ पर साठ, मतलब साठ डिग्री का, साठ साठ डिग्री के यहाँ पर एंगल बनाकर उसको रखा जाता है। ये तीन समतल दर्पण इस प्रकार से रखे हैं, एक इधर है, एक इस साइड है और एक नीचे है। तो ऐसे तीन समतल दर्पणों को हम लोगों ने इस प्रकार से, जैसे प्रिज्म बनता है ना, वैसी प्रकार से तीन समतल दर्पण को यहाँ पर रखा गया है। अब ये तीनों में अगर आप ध्यान से देखोगे तो दो दो जो समतल दर्पण के बीच में ऐसे हमको कितना कितना डिग्री कोण दिखने दिखाई दे रहा है, साठ डिग्री का, है ना, साठ डिग्री का हमको यहाँ पर कोण दिखाई दे रहा है ऐसे। तो कैलेडोस्कोप में, कैलेडोस्कोप में समतल दर्पणों के मध्य साठ डिग्री कोण होता है, जबकि पेरिस्कोप में समतल दर्पणों को पैंतालीस डिग्री पर झुका करके रखा जाता है, ठीक है। पेरिस्कोप में हमको क्या देखने को मिलता है कि दर्पणों को कितना डिग्री झुका के रखते हैं, पैंतालीस डिग्री झुका के रखते हैं। अब देखो कैसे रखते हैं, यहाँ पे तो दिख नहीं रहा है। देखो ये जो दर्पण है ना, इसको ऐसे पैंतालीस डिग्री झुकाया जाता है, मतलब कि देखो ये ऐसा कुछ है, ये समतल जमीन है मानकर चलो, ये नाइन्टी डिग्री है, लेकिन इसमें मेरे को झुका के रखना कितना, ऐसे फोर्टी फाइव डिग्री। ये नब्बे है और नब्बे के आधा कितना है, पैंतालीस है, तो ये पैंतालीस डिग्री तक झुका के इसको रखते हैं। यहाँ पर जो दर्पण रखा गया है ना, ये दर्पण ऐसे, इसको पैंतालीस डिग्री झुका दिए हैं, ठीक है। ऐसे इसको देखोगे तो पैंतालीस डिग्री के झुका हुआ है, ये ऐसे इधर से पैंतालीस, वैसे इसको अगर देखोगे तो ऐसे झुका हुआ है, तो इधर से पैंतालीस, तो ये लाइट इधर आया, इसमें से टकराया और टकरा करके सीधा नीचे चला गया। अब इसमें टकराएगा, इसमें टकरा करके इधर जाएगा ऐसे। तो यहाँ से लाइट आएगा ऐसे और इसमें टकरा करके नीचे जाएगा और हमको यहाँ से दिखाई देगा। तो अंदर में जो जो पनडुब्बी है, पनडुब्बी के अंदर में बैठे बैठे आप समुद्र के सतह में, समुद्र के सतह में, पानी के ऊपरी सतह में कोई जहाज आ रहा है या फिर कोई और चीज़ें हैं, कोई टापू वगैरह है, उसको आप अंदर में ही बैठे बैठे देख सकते हो, ठीक है। ऊपर का नज़ारा इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। तो वही चीज़ को बोला जा रहा है कि पेरिस्कोप में, पेरिस्कोप में दो समतल दर्पणों के मत, दो समतल दर्पणों को इस प्रकार से रखा जाता है कि वस्तु वस्तु का प्रतिबिंब स्पष्ट दिखाई दे, ठीक है, यहाँ पर वस्तु लिखा हुआ है, वस्तु का प्रतिबिंब स्पष्ट दिखाई दे, दो समतल दर्पणों को 45 डिग्री पर झुका कर रखा जाता है। इस प्रकार प्रकाशी यंत्र है जिसके द्वारा पनडुब्बी से बाहर किसी वस्तु को देखा जा सकता है, ठीक है, पनडुब्बी से बाहर किसी भी वस्तु को इस प्रकार से इसके माध्यम से देखा जा सकता है, ठीक। तो एक प्रकार के भी प्रकाशित यंत्र है। तो दो चीज़ हम लोगों ने समझा, एक तो पेरिस्कोप है और दूसरा यहाँ पर कैलिडोस्कोप है, ठीक है, ये कैलिडोस्कोप है और ये पेरिस्कोप है, ये दोनों में इस प्रकार से समतल दर्पण का उपयोग होता है। चलिए, तो ये हमारा समतल दर्पण कंप्लीट हुआ। अब अगले क्लास में हम लोग यहाँ पर अवतल दर्पण को पढ़ेंगे, ठीक है। अगले क्लास में यहाँ पर अवतल दर्पण को देखेंगे क्या होता है, कैसे होता है। अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण दोनों को एक साथ एक साथ यहाँ पर समझेंगे। ऐसे प्रतिबिंब को जो बनना है, कैसे प्रतिबिंब कहाँ कहाँ पे बनता है, ये सब के बारे में बात करेंगे। यहाँ से बहुत सारा प्रश्न बनता है और ये प्रश्न को भी देखेंगे, ठीक है। तो अगले क्लास में इन सब के बारे में बात करेंगे। आज के क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में। धन्यवाद।